तो दोस्तों आज 12 अगस्त 2023 बात करेंगे इस Video पे कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर के बारे में जिसका आज यानी सैटरडे के दिन क्वार्टर वन का नंबर आउट हुआ। क्योंकि आज बाजार क्लोज था तो इसका इंपैक्ट एक्चुअली आपको मंडे यानी सोमवार जब बाजार ओपन होगा जरूर देखने को मिलेगा। और ये तीनों कंपनी का रिजल्ट दोस्तों अमेजिंग रहा, तो जिस वजह से शेयर होल्डर के लिए भी बहुत अच्छी अपडेट है। और इनमें से एक कंपनी दोस्तों निफ्टी फिफ्टी का हिस्सा भी है, तो इसका मतलब इसका इंपैक्ट आपको डायरेक्टली निफ्टी फिफ्टी में भी मंडे के दिन देखने को मिलेगा। तो चलिए एक एक करके स्टेप बाय स्टेप कंपनी का नाम, कौन-कौन सी कंपनी कैसा परफॉर्म किया आपके सामने मैं प्रेजेंट करता हूँ। तो सबसे पहले कंपनी की शेयर का प्राइस आप देख सकते हो एक सौ सतहत्तर रुपये और कंपनी का मार्केट वैल्यूएशन लाखों करोड़ के है। तो कंपनी का नाम है ओ एन जी सी। तो एक्चुअली कंपनी का रिजल्ट दोस्तों कल यानी ग्यारह तारीख काफ़ी लेट नाइट पे आउट हुआ, जिस वजह से मैं कल कवर नहीं कर पाया। तो मैंने सोचा चलो ठीक है आज कवर कर देंगे और कंपनी का रिजल्ट थोड़ा सा पेशेंसफुली देखना, मज़ा आ जाएगा। देखिए सबसे पहले लास्ट ईयर से हम शुरू करेंगे दो हज़ार बाईस की क्वार्टर वन से। तो दो हज़ार बाईस की जून क्वार्टर में कंपनी का टोटल इनकम का नंबर था एक लाख बिरासी हज़ार आठ सौ चौरानवे करोड़ रुपए। ध्यान देना इस बार गिरावट हुआ, कितना हुआ? एक लाख तिरसठ हज़ार आठ सौ चौबीस करोड़ रुपए। Even quarter on quarter basis पे भी गिरावट देखने को मिला, एक लाख चौंसठ हज़ार सड़सठ करोड़ से सीधा गिर के एक लाख तिरसठ हज़ार आठ सौ चौबीस करोड़ पे पहुंच चुका है। अब देखिए मैं आपको इसके पहले बहुत बार क्या बोला था, जो बड़े कंपनीज है ना इसमें अगर एक एक परसेंट की मार्जिन भी इंक्रीज या डिक्रीज होता है वो कहीं ना कहीं रिफ्लेक्ट करता है आपके नेट प्रॉफिट के अंदर। ठीक सेम टू सेम चीज़ दोस्तों ऐसा ही हुआ है ओ एन जी सी के साथ। ये देखिए कंपनी की टोटल इनकम इतना ज़्यादा गिरा। अब मार्जिन की बात करें, दस percent margin company last year रखा था दो हज़ार बाईस की जून क्वार्टर में, इस बार सीधा सीधा दस से बढ़ के अठारह। मैं आपको एक परसेंट, डेढ़ परसेंट, आधा परसेंट की बात करता था इस टाइप की बड़े कंपनी, क्योंकि इसका इनकम है बहुत ज़्यादा होता है, तो इसमें अगर एक परसेंट भी हेर फेर हो जाता है तो बहुत बड़ा इंपैक्ट आता है। बट यहाँ पे दोस्तों सीधा दस परसेंट से बढ़ के अठारह परसेंट, नॉट इवन ईयर बल्कि क्वार्टरली भी आप देख सकते हो ट्वेल्व परसेंट से बढ़ के एटीन परसेंट हो चुका है। और जिस वजह से इसका जो नेट प्रॉफिट अनबिलीवेबल, मतलब सबसे ज़्यादा इस बार मतलब क्वार्टर वन पे नेट प्रॉफिट कमाया है एस बी आई, उसके बाद रिलायंस इंडस्ट्री और तीसरे दोस्तों O N G C. O N G C का नेट प्रॉफिट देखिए एक दो दस बीस पचास साठ नहीं सीधा सौ परसेंट जंप किया ईयर ऑन ईयर बेसिस पे और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे तीन सौ परसेंट जंप रखा। ये देखिए लास्ट ईयर दो हज़ार बाईस की जून क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट कितना था आठ हज़ार पाँच सौ इक्यासी करोड़ रुपए। इस बार बढ़ के कितना हुआ सत्रह हज़ार तीन सौ तिरासी करोड़, जो कि इस बार क्वार्टर वन, ठीक है, क्वार्टर वन पे तीसरा सबसे हाईएस्ट प्रॉफिट कमाया ओ एन जी सी मेरे अकॉर्डिंग, सबसे ज़्यादा एस बी आई का, उसके बाद रिलायंस इंडस्ट्री, उसके बाद आपके ओ एन जी सी। और लास्ट क्वार्टर की बात करें देखिए कंपनी का नेट प्रॉफिट आया था पाँच हज़ार सात सौ एक करोड़ रुपए। सीधा सीधा आप देख सकते हो मल्टीफोल्ड हुआ, मल्टीफोल्ड ऑलमोस्ट दो तीन गुना हो चुका है, ठीक है। तो कंपनी का रिजल्ट आई थिंक इस बार बहुत ही अमेजिंग था और बहुत लोग यहाँ पे प्रेडिक्ट भी नहीं कर पाया था, बहुत ही ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबल भी था, क्योंकि इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा मार्जिन और उसका इंपैक्ट सीधा सीधा अपने नेट प्रॉफिट के अंदर देखने को मिलेगा, ये किसी ने सोचा भी नहीं था। तो बात करेंगे शेयर के अंदर कैसे इंपैक्ट आता है, तो मोस्ट प्रॉब्ली शेयर के अंदर तेज़ी तो होना चाहिए, क्योंकि देखिए डेटा के ऊपर बेस करके होना तो चाहिए तेज़ी, 80% श्योर के साथ मैं बोल सकता हूँ यहाँ पे तेज़ी हो सकता है, बट मार्केट है मतलब share market है, तो यहाँ पे कुछ भी गारंटेड नहीं हो सकता, ठीक है। तो ज़्यादा चांस है पॉजिटिव में ही रहना। अब देखिए मार्केट का साथ भी होना चाहिए, अब क्योंकि निफ्टी का शेयर है तो कहीं ना कहीं उसका भी इंपैक्ट आपको देखने को जरूर मिलेगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे, ये भी एक पीएसयू कंपनी है इस बार रेलवे सेक्टर का, जो कि लास्ट एक साल पे सबको अनबिलीवेबल रिटर्न दिया 300% के आसपास। मतलब लोग अक्सर सोचता नहीं था कि पीएसयू सेक्टर में भी ऐसा रिटर्न मिल सकता है। अब देख लीजिए मझगांव डॉक को 500% का रिटर्न दिया, पीएसयू कंपनी है। एचएल को देख लीजिए 100% का रिटर्न दिया, वो भी पीएसयू कंपनी है। R I R F C, R V N L, IRCON, RITES, सारे के सारे कहीं ना कहीं दोस्तों रेलवे सेक्टर की जो कंपनीज है बहुत अमेजिंग रिटर्न दिया लास्ट एक साल पे। आज यानी सैटरडे के दिन कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ, तो चलिए मैं आपको रिजल्ट के ऊपर लेकर चलता हूँ। ये देखिए Uh, कुछ टाइम पहले आउट हुआ, मतलब ज़्यादा टाइम नहीं हुआ। R V N L quarter one result, net profit jump fifteen percent, three hundred forty three crore, revenue up twenty percent. तो चलिए थोड़ा सा नंबर्स देख लेते हैं, लास्ट ईयर पे कितना था, इस बार कितना हुआ है। तो देखिए सबसे पहले नेट प्रॉफिट की बात करें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी 15% की ग्रोथ रखा, 343 करोड़ का कंपनी इस बार नेट प्रॉफिट कमाया, जो कि लास्ट ईयर पे ये नंबर था, मतलब 2022 की जून क्वार्टर पे दो सौ सतानवे करोड़ रुपए। और अगर हम बात करें यहाँ पे टोटल इनकम का, तो इस बार कंपनी का टोटल इनकम जंप किया ऑलमोस्ट 20% के आसपास। यहाँ पे आप देख सकते हो टोटल 5,571 करोड़ का टोटल इनकम हुआ है। लास्ट ईयर पे ये नंबर था 4,640 करोड़ का, यानी ईयर ऑन ईयर बेस पे जहाँ पे एक तरफ कंपनी का रिजल्ट अच्छा रहा, but quarter on quarter base पे थोड़ा बहुत हमें थोड़ा सा मार्जिनल करेक्शन या बोल सकते हो गिरावट भी देखने को मिला। देखिए जहाँ पे ईयरली तो काफ़ी तेज़ी था, नेट प्रॉफिट के अंदर 15% की जंप, बट क्वार्टरली 4% की ड्रॉप देखने को मिला। और उसके साथ साथ जो टोटल इनकम है वहाँ पे भी दोस्तों हमें 2% की ड्रॉप देखने को मिला क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे। यानी आप बोल सकते हो क्वार्टरली हल्का सा करेक्शन जरूर देखने को मिला, थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉफिट बोलिए, टोटल इनकम के अंदर बोलिए, बट ओवरऑल अगर हम बात करें रिजल्ट दोस्तों उतना भी खराब नहीं था। और आई थिंक देखिए शेयर इतना चलने के बाद लास्ट एक महीने पे देखिए जब शेयर अपना ऑल टाइम हाई टच किया, उसके बाद ओ एफ एस हमने देखा शेयर में एकदम से करेक्शन हुआ था ओ एफ एस के टाइम, तो ऑब्वियसली होता है क्योंकि प्राइस हमेशा डिस्काउंटेड प्राइस में लाया जाता है ओ एफ एस। उसके बाद हमने देखा कि शेयर कहीं ना कहीं फ्लैट मूव कर रहा है, मतलब कोई बहुत ज़्यादा तेज़ी या गिरावट नहीं, वही नीचे की तरफ 120, ऊपर की तरफ 125, 26 इसी लेवल के आसपास। तो आई थिंक अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो मंडे के दिन इसके अंदर भी एक बढ़िया जंप हो सकता है। बाकी देखिए अच्छी कंपनी है कंस्ट्रक्शन सेक्टर, चाहे आज हम बात करें बुलेट ट्रेन का, चाहे हम बात करें मेट्रो या नॉर्मल हम रेलवेज़ की बात करें, स्टेशन मैन्युफैक्चर हो गया, पटरी की काम हो गया, कोई भी यहाँ पे काम दोस्तों अक्सर हमने देखा कि आर वी एन एल को दिया जा रहा है और कंपनी बहुत अच्छे से निभा भी रहा है, मतलब जो रिकॉर्ड टाइम उसके अंदर ही कंपनी यहाँ पे फिनिश कर रहा है। तो अच्छी कंपनी है, तो आई थिंक इसके साथ आपको जाना चाहिए क्योंकि रेलवेज के अंदर लगातार डेवलपमेंट हो रहा है, चल रहा है, पैसा इन्वेस्ट हो रहा है। बुलेट ट्रेन जब यहाँ पे लॉन्च हो जाए तो ऑब्वियसली वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। तो लॉन्ग टर्म के लिए आई थिंक कि बहुत अच्छी कंपनी। तो ये दो हम बात कर लिया पी एस यू कंपनी जो कि आज के डेट में बहुत अच्छी रिजल्ट प्रेजेंट किया, खास करके ओ एन जी सी की बात करें। अब तीसरे और एक कंपनी है जो कि बहुत ही ग्रोइंग सेक्टर के ऊपर कंपनी काम कर रहा है और ये शेयर भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया इस बार क्वार्टर वन पे। थोड़ा देख लीजिए, ये भी काफ़ी जाने माने कंपनी है। अमर राजा बैटरी एक टाइम पे काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया था, बीच में थोड़ा बहुत डाउनफॉल देखने को मिला, बट लास्ट छः महीने पे अभी बात करें तो देखिए शेयर थोड़ा थोड़ा करके हमें ऑलमोस्ट 25-26 परसेंट बॉटम से लेकर टॉप तक कैलकुलेट करें रिटर्न दिया। लास्ट एक साल में भी शेयर में धीरे धीरे करके मोमेंटम जनरेट हुआ नजर आया। तो आज यानी सैटरडे के दिन कंपनी का भी रिजल्ट आउट है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूँ, उसके बाद बात करेंगे कि आपको इसमें इन्वेस्ट वगैरह करना चाहिए या नहीं। तो देखिए अमर राजा बैटरीज की बात करें, लास्ट ईयर 2022 की जून क्वार्टर में कंपनी का टोटल इनकम हुआ था 2620 करोड़ रुपए का, जो कि इस बार जंप करके 2770 करोड़ रुपए पहुंच चुका है। नॉट इवन ईयर बल्कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी देखिए दो हज़ार चार सौ उनतीस करोड़ से जंप करके सीधा 2770 करोड़ रुपये पहुंच चुका है। यानी ओवरऑल बात करें कंपनी के टोटल इनकम में बहुत ही अच्छा ग्रोथ देखने को मिला। मार्जिन की बात करें, margin year on year base पे इंक्रीज किया, टेन परसेंट से बढ़ के थर्टीन परसेंट हुआ, जो कि बहुत अच्छी बात है। But quarter on quarter basis पे मार्जिनल ड्रॉप हमें देखने को मिला, फोर्टीन परसेंट से गिर के थर्टीन परसेंट हुआ। तो जिस वजह से कंपनी का जो नेट प्रॉफिट उसमें अल्टीमेटली काफ़ी बढ़िया ग्रोथ देखने को मिला। क्योंकि देखिए ये मैं किस बात की मैं बोल रहा था कि मार्जिन अगर एक परसेंट आधा परसेंट हेर फेर हो जाए तो वो छोटे कंपनीज की, बड़े कंपनीज के केस में। बट यहाँ पे बात करें अमर राजा बैटरीज, इसका टोटल इनकम भी आप देख सकते हो कितना हुआ दो हज़ार सात सौ सत्तर, यहाँ पे देखिए दो हज़ार चार सौ उनतीस, तो हेर फेर आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे देखने को मिला। बट मार्जिन यहाँ पे एक आधा परसेंट कोई उतना ज़्यादा मैटर नहीं करता छोटे कंपनी के केस में या मीडियोकर टाइप की कंपनी के केस में। जिस वजह से हमने देखा कि कंपनी मार्जिन थोड़ा सा डाउन, थोड़ा मतलब बहुत ही थोड़ा मार्जिनल यहाँ पे डाउन होने के बावजूद भी जहाँ पे ओ एन जी सी का हमने देखा था कितना ज़्यादा हेर फेर हो गया था, वही अगर हम बात करें यहाँ पे काफ़ी अच्छा ग्रोथ भी देखने को मिला। एक सौ इकतीस करोड़ लास्ट ईयर जनरेट करता नेट प्रॉफिट इस बार बढ़ के 192 करोड़ पे पहुंच चुका है। नॉट इवन ईयरली बल्कि क्वार्टरली भी एक सौ अड़तीस करोड़ से बढ़ के एक सौ बिरानवे करोड़ पे पहुंच चुका है। बाकी दोस्तों ये तीनों कंपनी कैसा लगा रिजल्ट, बाकी आपके पास कौन सी कंपनी का शेयर है और कितने प्राइस में आप कितना प्रॉफिट में है, कौन सी कंपनी कैसा रिएक्शन करेगा, जो भी आपको लगता है आपके अकॉर्डिंग प्रॉपर एनालिसिस करते हुए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बता दीजिए। बाकी दोस्तों आगे भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स आएगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जरूर रखना। बाकी वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर इंकरेज करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।